हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel topper GYAN ACADEMY में। आज की इस वीडियो में हम Airforce के जितने भी Physics के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं हम आपके कवर कराने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भौतिक राशियों के कौन से जोड़े समान बीमीय सूत्र नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए है कार्य एवं बलाघूर्ण। तो कार्य और बलाघूर्ण की जो बीमा होती है वो होती है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस के टू। अगर बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी की, तो इसकी होती है कोणीय संवेग एवं प्लांक नियतांक की एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस के वन। और बात करें ऑप्शन नंबर डी की, आवेग एवं रेखीय संवेग की, तो इसकी बीमा होती है एम एल टी की पावर माइनस के वन। अगर बात करते हैं पृष्ठ तनाव की, तो इसकी बीमा होती है एम टी की पावर माइनस के टू। तो इसका option number C correct answer है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। इसका अगला क्वेश्चन है, एक वस्तु एच ऊंचाई से गिर, गिराई जाती है तथा बाद में एच अपॉन टू ऊंचाई तक गिरती है, तब इसमें होगी, तो इसमें क्या होगी? तो आधी स्थितिज ऊर्जा और आधी गतिज ऊर्जा। जब पहले एच से गिराई जाएगी थी, बाद को कितनी गिराई गई है? एच अपॉन टू से। अगला क्वेश्चन है, पहिए में बॉल बियरिंग का काम है। तो बॉल बियरिंग का काम क्या होता है पहिए में? गतिज घर्षण को लोटनिक घर्षण में बदलना, गतिज घर्षण को लोटनिक घर्षण में बदलना। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो ऐसा है, तीन पिंड वलय ठोस बेलन ठोस गोले को बिना फिसले नत समतल से नीचे लुढ़काया जाता है। ये विरामावस्था में से प्रारंभ हो करते हैं। पिंडों की त्रिज्याएं समरूप हैं। कौन सा पिंड अधिकतम वेग से नीचे पहुंचता है? तो कौन सा पिंड पहुंचता है सबसे पहले? सिंपल सी बात है, एक ठोस गोला सबसे पहले आएगा क्योंकि वो ठोस होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। जो ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, पृथ्वी के चारों ओर कक्षा में घूमने वाले उपग्रहों का निश्चित जीवन काल होता है एवं कभी-कभी उपग्रहों का मलबा पृथ्वी पर गिर जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि, तो ऐसा इसलिए होता है जो श्यान बल होते हैं उनके कारण उपग्रहों की गति में परिवर्तन होता है, जिसके परिणामस्वरूप ऊंचाई धीरे-धीरे कम होने लगती है। अगला क्वेश्चन है, जल की छोटी-छोटी बूंदों से मिलकर एक बड़ी बूंद बनाने की प्रक्रिया में निकाय की पृष्ठ ऊर्जा।
हमेशा घटती है। क्या होती है? घटती है। अगला क्वेश्चन है, जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग स्टील की बनती है, तांबे की नहीं, क्योंकि स्प्रिंग स्टील की क्यों बनती है, तांबे की क्यों नहीं बनती? तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, स्टील तांबे की अपेक्षा अधिक प्रत्यास्थ होती है। अगला क्वेश्चन है, सुबह का सूरज इतना गर्म नहीं होता जितना दोपहर का, क्योंकि? तो इसका सुबह के समय सूरज की किरणों को वातावरण में अधिक दूरी तय करनी पड़ती है। इसको option number D correct answer है। इसका अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति की स्पष्ट दूरी की 50 सेमी वह 25 सेमी पर रखी वस्तु को पढ़ना चाहता है तो चश्मे की फोकस दूरी क्या होनी चाहिए? तो आपको सिंपली पता होना चाहिए, जो इसमें स्पष्ट दृष्टि की दूरी है और 25 सेमी है, तो हम सिंपली से रख लेते हैं यू बराबर कितना हो गया, तो हमारा यू बराबर आ गया माइनस के 25 और वी बराबर कितना आ गया, वी बराबर आ गया माइनस के 50, क्योंकि ये उसके बाद इसमें फॉर्मूला लगा देंगे वन अपॉन एफ बराबर माइनस का वन अपॉन यू प्लस का one upon V is equal to one upon minus के twenty five minus minus plus हो जाएगा माइनस वन अपॉन फिफ्टी। जब इसे सोल्व करेंगे तो सोल्व करने पर जाएगा fifty two minus one, one upon fifty. तो इस हिसाब से जो इसका आंसर हो गया वो हो गया एफ बराबर फिफ्टी सेमी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विभिन्न दूरियों पर विभिन्न वस्तुओं को आँख के द्वारा देखा जाता है, वह पैरामीटर जो नियत रहता है वो है आँख के लेंस से पृथ्वी की दूरी। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जब एक चुंबकीय सुई को असमान चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो यह अनुभव करती है, तो यह कैसा अनुभव करती है? एक बल तथा बल आघूर्ण का। किसका? एक बल और एक बल आघूर्ण का। अगला क्वेश्चन है, उत्प्लावन बल बराबर होता है, तो ये किसके बराबर होते हैं? डूबे भाग के आयतन द्रव्य भार के, डूबे भाग के आयतन द्रव्य भार के। अगर यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और घंटे को दबा दें। मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी ही। जय हिंद, जय भारत।